हलो फ्रेंड्स बेबीज को धूप में ले जाना सही है या नहीं है अगर लेकर जाएं तो आपको किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए धूप में ले जाना क्यों बेबीज क्रेश जरूरी है क्या चीज़े आप गलत करेंगे जिससे बेबी को नुकसान हो सकता है आज के इस या फिर बच्चा बड़ा हो या फिर खुद हम लो क्यों नहों हमारे लिए जो धूप में बैटना है वो जरूरी है इससे हमें अच्छा विटामिन D मिलता है नमबर टू इससे जो बेबीज हैं उनकी बोन्स हड़िया यानि के मजबूत होंगे उनका अच्छा ग्रोथ होत नमबर थी धूप में जब बेबी को लेकर बैठते हैं तो आप में देखा होगा कि वो जो बच्चे है अकसर उनकी नीद अच्छी होती है वे इक अच्छी नीद लेते हैं कई बार ऐसा सुना है मैंने कि हमारा बेबी जो अच्छी से नीद नहीं रेता है तो दो-तिन चीज तो दॉक्टर ही मेडिसन वगरा देते हैं उनको हॉस्पिटल में रखा जाता है कुछ दिन बेबी को अगर डॉक्टर ने ऐसा बोला है कि बेबी को जॉन्डिस बहुत जादा नहीं है तो ऐसे केस में अगर आप बेबी को थोड़ी दिर धूप में लेकर बैठते हैं तो इसस हलका सरती जुकाम है तो इससे बच्चे को अराम मिलें तो बेबी को धूप में अगर आप लेकर जा रहे हैं तो आपको कुछ चीजों का हमेशा ध्यान रखना है इन चीजों को बिलकुल भी आपको भूलना ही नहीं है नमबर वन की हमेशा जो है बेबी हो चाहिए आप खुद हो आपको सुबह साथ से नौ की धूप में ही बैठना चाहिए या फिर चार बजे के बाद आप जो हलकिल किस धूप होती है उसमें जा सकते हैं बाकि जो 10 से लेके 4 बिल तक की धूप होती है ये जो है इसमें बहुत जादा UV rays होती हैं जिनके फायदे नहीं नुकसान बहुत जादा हैं तो ये आप ध्यान रखिए और सुबह की धूप में भी बच्चे को आप सिर्फ 15 से 20 मिनटी लेकर जाएए उससे जादा आपको दीजिए बहुत जादा धूप नहीं लगने चाहिए बेबीस को इस चीज़का आपको ध्यान रखना है नंबर त्री आपको ध्यान रखना है कि अगर बेबी प्री मैट्यूर है मतलब जो बेबीस जो टाइम से पहले हो जाते हैं ऐसे केसे में बेबीस को धूप में लेकर एक बार जरूर कंसर्ट करें उनसे पूछे कि क्या हम बेबीस को थोड़े धूप में लेकर बैठ सकते हैं या नहीं और इसके लावर जो बेबीस जिनकी स्किन एलर्जी की प्रॉब्लम होती है या फिर उनको बहुत जल्दी जल्दी जो है कुछ न कुछ प्रॉब्लम होती कई गंटे बेठे रहते हैं माधला दो ती गंटे तक इमिद बैबी बेठे रहते हैं तो यह भी आपको नहीं करना पर को देखा हुगा कि जब B5 को धूप में लेकर बैट रहे हैं तो अचलक से अब बोलनेश जाते हैं की कि skin dry हो जाती है तो यह चीज़े भी आपको ध्यान में रखनी है नेक्स जब भी बेबी को धूप में लेकर जाएं तो बेबी को हाइडरेटेड भी रखना है यानि कि अगर बच्छा छे मेने से छोटा है तो आप बेबी को ब्रेस्फीड जरूर कराएं अगर आप मालीचे प बेबी को अच्छा होगा तो बेबी को अच्छा होता है और अगर आपका बेबी चे मेने से छोटा है तो आप बेबी के लिए संस्क्रीन वगरा बिल्कुल भी यूज मत कीजेगा इस टाइम पर आप उसकी बॉडी को अच्छे से कवर कर लेजेगे इसके सर पर लगाने की ब्लगा उसके जाक नहीं है चे मेहिने से बड़ा जब बेबी हो जाता है तब बेबी की अच्छे के लिए संस्क्रीन वे यूज पर सकते हैं और संस्क्रीन भी जो आपको यूज appar camouflage करya और यूं अगर आपका वेडियो पसंद आई हो तो विज इन बॉक्स में में से पूर सकते हैं थैंक यू फॉर वाचिंग